बच्चों के मार्क्स जितने कम आते हैं, पापा का वॉल्यूम उतना ही बढ़ जाता है।
ये होती है पढ़ाई।
पर पापा।
ये करने भेजा था ट्यूशन है?
हम्म हम्म।
<laughs> पर कभी सोचा है कि मार्क्स बढ़ाने की जिम्मेदारी सिर्फ बच्चों की ही क्यों? इसलिए वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस। अब वेदांतु मार्क्स बढ़ाने की जिम्मेदारी लेगा और गारंटी देगा, वरना आपकी पूरी फीस वापस।
हाँ, ये होती है गारंटी। हम्म।
यस।
Hey guys, hi. So once again, welcome back to the session. This is your master teacher Harsh Priyam and I'm live in front of all of you. So कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों और कैसी चल रही है जिंदगी? I hope सारे लोग मजे में होंगे, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। जल्दी से लिख दो चैट बॉक्स में कैसे हो, ऑल गुड ऑल ग्रेट। चलिए, योयो का साइन चाहिए, ये यस यस नहीं, योयो चाहिए, योयो। चलो fantastic, good to know that कि सारे लोग शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, मजे में हैं। चलिए तो मेरे प्यारे बच्चों अब शुरू करते हैं आज का Session. आज का Session है हमारा linear equation in two variable, one shot है। तो आज इस एक Session में हम लोग पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। बट शुरू करने के पहले एक हम्बल सा रिक्वेस्ट, सारे लोग जल्दी से अपना अटेंडेंस मार्क कर दो, और जिन्होंने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया make sure you subscribe the channel, because बहुत जरूरी है। इस चैनल पे आपको काम की चीजें बहुत सारी मिलेंगी, तो इसीलिए make sure that you hit that subscribe button, ठीक है। चलो बेटा, आज हम लोग 10 जुलाई CBSE 9th one shot पे बैठे हैं, ठीक है। <clears throat> तो आज ये Session है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अच्छा एक बात और बता दूं कि अभी खान साहब क्या कह रहे थे, तो खान साहब, आमिर खान साहब, आमिर खान साहब बेसिकली आपको वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस के बारे में बता रहे थे। और वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस ये चीज है जहां पे आप जाके एक गारंटी ले सकते हो कि हाँ आपका रिजल्ट अच्छा होगा। सिर्फ आपकी जिम्मेदारी नहीं बल्कि हम अपनी जिम्मेदारी भी लेंगे कि हम आपका रिजल्ट अच्छा करेंगे, और हम ये गारंटी लिखित देंगे, रिटर्न ऑन पेपर, कि हम आपका रिजल्ट सुधारेंगे, और अगर नहीं सुधार पाए तो we will refund you the entire amount, पूरा का पूरा पैसा आपको वापस कर दिया जाएगा अगर हम आपका इंप्रूवमेंट नहीं करा पाए आपके रिजल्ट में। समझ पा रहे हो? ये है वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस। जो जो बच्चा इसमें एनरोल करना चाहता है बहुत ही सिंपल है, आपको सिर्फ वेदांतु प्रो सब्सक्रिप्शन में एनरोल करना है, और वेदांतु प्रो सब्सक्रिप्शन में कोई भी बच्चा जो 1 ईयर या 2 ईयर के कोर्स में एनरोल होता है, हर बच्चे को ये प्रॉमिस दिया जाता है, उसको ये वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस दी जाती है कि बेटा हम आपका रिजल्ट सुधारेंगे, अच्छा कर देंगे, जितना अभी आपका है उससे ज्यादा अच्छा कर देंगे, अगर नहीं कर पाए तो हम आपके पूरे पैसे वापस कर देंगे। समझ पा रहे हो? तो you can go here and you can, you must try this, बड़ा मजेदार सब्सक्रिप्शन है। इसके बारे में detail end of the video में बता दूंगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो आज हमारा वन शॉट चल रहा है अभी, ठीक है, हमने पहला मतलब दूसरा Session Linear Equation को ऑलरेडी कर लिया था। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला ये होमवर्क था आपका पिछले Session का, याद है कितने बच्चों ने किया था? जल्दी से ईमानदारी से चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में ईमानदारी से जल्दी से बताओ कितने लोगों ने ये होमवर्क किया। एकदम पूरी ईमानदारी चाहिए। किया? Yes yes yes, no sir, भूल गए। अच्छा भूल गए, अच्छा no sir, no sir, no sir, yes yes yes. मतलब बहुत सारे यस वाले भी हैं, मी वाले जो मी कह रहे हैं, और बहुत सारे नन्हे मुन्ने नन्हे मुन्ने नालायक भी हैं जो नो कह रहे हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूं। Draw the graph of the line x minus y equals to one and two x plus y equals to eight. Graph बनाने का मैंने आपको तरीका बता रखा है कि आपने क्या करना है, x लेना है, y लेना है, इसके डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट लेना है, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट, और इन डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे y आएगा, वो पॉइंट्स आपको मिलेंगे, उसको प्लॉट करना है, आप प्लॉट करके सबको मिला दीजिए, वो लाइन बन जाएगा आपका। बस इतना ही सिंपल काम है। तो मैं डायरेक्ट बना देता हूं, मुझे आता है इसलिए। तो ये है आपका x axis, ये है y axis, ये x, ये y। आपका जो पहला वाला लाइन है वो कुछ इस तरीके का बनेगा, if I am not wrong, ये कुछ इस तरीके का बनेगा, ये फर्स्ट लाइन, ठीक है। और अगर दूसरे लाइन की बात करूं तो एक्स फोर वाई फोर, ये कुछ इस टाइप का बनेगा, ये सेकेंड लाइन होगा, ठीक है। दोनों कहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं अगर ये जानना चाहते हैं तो ये x इक्वल्स टू थ्री और y इक्वल्स टू टू पे, थ्री कॉमा टू पे इंटरसेक्ट कर रहे होंगे। ये आपको ग्राफ पेपर से पता करना था। इसको पता करने का तरीका मैंने अभी आपको नहीं पढ़ाया है, तो ये आपको ग्राफ पेपर से ही पता करना पड़ेगा जब आप ग्राफ बनाएंगे। तो ये थ्री कॉमा टू पे इंटरसेक्ट कर रहा है। Shade the area form by these two lines and the y axis. इन दोनों लाइन और वाई एक्सिस के द्वारा जो एरिया बनाया जा रहा है उसको शेड करने बोल रहे हैं। तो शेड का मतलब कर दो भैया शेड, ये सिंपल सा ऐसा ये वाला एरिया दिख रहा है आपको, ये है इस लाइन और वाई एक्सिस के द्वारा बनाया हुआ ट्रायंगल। तो ये ट्रायंगल को शेड करने बोला। ऑल्सो फाइंड दिस एरिया, तो एरिया फाइंड करना है तो आपको सबसे पहले समझना होगा कि ये इंटरसेक्ट हो रहा है बेटा जीरो कॉमा एट पे, ठीक है। ये कहाँ इंटरसेक्ट हो रहा है? जीरो कॉमा एट पे। ये कहाँ इंटरसेक्ट हो रहा है बेटा? ये इंटरसेक्ट हो रहा है जीरो कॉमा माइनस वन पे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये एट यूनिट्स है और ये वन यूनिट है। हम्म, तो आप समझ पा रहे हो क्या कि इस ट्रायंगल का बेस, इस ट्रायंगल का बेस हम कितना लिखेंगे? इस ट्रायंगल का बेस हम लिखेंगे नाइन, सही बात है। और हाइट, तो अगर कोई मुझसे हाइट पूछे तो मैं बोलूंगा यार बड़ा सिंपल है हाइट, तो यहां से यहां वाला लाइन, ये वाला लाइन, तो ये वाली लाइन इसकी हाइट है। तो ये डिस्टेंस कितना है? तो अगर आप ध्यान से देखोगे, यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो ये थ्री कॉमा टू है, मतलब ये वाला डिस्टेंस थ्री है। तो अगर ये डिस्टेंस, बहुत सारे बच्चे उसको टू लिख देते हैं, उनको लगता है वाई एक्सिस पे है तो वाई कोऑर्डिनेट होगा, गलत है। तो ये डिस्टेंस आपका थ्री है, तो ये हाइट इसकी आ गई थ्री। तो अगर मैं इस ट्रायंगल में बात करूं तो एरिया क्या होता है? हाफ बेस, बेस कितना है बेटा? 9, बेस 9 और हाइट कितनी है? 3। तो half into nine into three, twenty seven by two, twenty seven by two को तुम thirteen, sorry, twenty seven by two, इसको थर्टीन पॉइंट फाइव भी लिख सकते हो। सारे लोग को क्लियर है? जल्दी बताइए हाँ या ना। तो इस तरीके से देखो इन लोगों का ग्राफ भी ऐसे ही बना, थ्री कॉमा टू पे कट हो रहा है, जीरो कॉमा एट पे यहाँ कट हुआ है, जीरो कॉमा माइनस वन पे यहाँ कट हुआ है, ये पूरा ट्रायंगल बना है। सेम ग्राफ, थोड़ा आड़ा तिरछा बना है, उसका तुम टेंशन ना लेना, बट ऐसा बनेगा। और इसका final answer 13.5 square units. सबको क्लियर है? ये जो लाइनिंग लाइनिंग क्यों आ रहा है? रुको एक मिनट, थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ाने दो। आ, अभी सही है क्या? अभी भी लाइनिंग आ ही रही है, अभी ठीक है, छोड़ो हटाओ। हाँ चलिए तो बढ़ते हैं आगे, अगले सवाल। अच्छा पहले देख लें कौन कौन चैंपियंस हैं। तो ये सारे लोग चैंपियंस हैं, इनके लिए तालियां हो जाए, वेरी गुड। तो फर्स्ट पोजीशन पे रही है मंजुल पाठक। मंजुल ने बताया है answer 13.5, great session, love it, thank you Manjul. Tajinder Kaur 13.5, very good. Manish Mishra homework answer 13.5, very good. Piyush Sharma H W answer 13.5, very good, बहुत ही बढ़िया, शानदार। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो जो बच्चे अभी आए हैं वीडियो में, हम लोग बस वीडियो शुरू करने वाले हैं। आप लोगों से निवेदन है कि अपना अटेंडेंस मार्क कीजिए, प्रेजेंट सर बोल के नहीं, वीडियो को लाइक करके। तो वीडियो जल्दी से लाइक कर दो, और जिन जिन लोगों ने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया, हिट that subscribe button, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं one shot linear equation in two variable का। आज हम लोग इस एक वीडियो में लीनियर इक्वेशन की सारी चीजें पढ़ लेंगे, रिवाइज कर लेंगे बेसिकली, पढ़ तो हमने पहले ही लिया है। चलिए पहली चीज तो अब आपको बता दूं कि क्या-क्या चीज हमने इस चैप्टर में पढ़ी थी। तो linear equation in two variable, सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन और स्टैंडर्ड फॉर्म पढ़ा था। इफ यू डू रिमेंबर तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट हमने पढ़ा था a x plus b y plus c equals to zero. कितनों को याद है? चैट बॉक्स में आते रहना चाहिए मी। कितनों को याद है कि हाँ सर ये याद है, लीनियर इक्वेशन का इन टू वेरिएबल का स्टैंडर्ड फॉर्मेट ये है, पक्का याद है? ठीक है। Solution of linear equation in two variables. अब अगर सोल्यूशन की बात करूं तो दो तरीके, तो मतलब अभी तो आपको सिर्फ ग्राफ पढ़ना है, दूसरा तरीका अलजेब्रा वाला क्लास टेंथ में पढ़ना है। तो ग्राफ से ही हम अभी इसका सोल्यूशन निकालते हैं। और सोल्यूशन होता क्या है? तो यार सोल्यूशन ये होता है कि जब आपके पास दो लाइनें होती हैं तो वो दो लाइन जहां इंटरसेक्ट करती है उसे कहते हैं सोल्यूशन। या फिर ये तो दो लाइन के केस में, या फिर अगर सिर्फ एक लाइन हो तो बेटा अगर आपके पास सिर्फ एक लाइन दी गई है तो हर वो पॉइंट जो इस लाइन पे लाई कर रहा है, हर वो पॉइंट, वो हर पॉइंट इस पर्टिकुलर लाइन का सोल्यूशन होगा या फिर इस इक्वेशन का। तो मैं क्या कह रहा हूं, ये लाइन कैसे बनती है? इक्वेशन से। अभी अभी आपने देखा कि कोई भी linear equation in two variable है, जैसे मान लो two x plus three y is equals to minus six, हम्म, तो ये लाइन का कुछ तो ग्राफ बनेगा, वो ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है। अब इस इक्वेशन का कुछ सोल्यूशन भी होगा, हर linear equation in two variable का सोल्यूशन होता है। तो इसका सोल्यूशन क्या होगा? तो इसका सोल्यूशन वही पॉइंट्स होंगे जो इस लाइन पे लाई कर रहे हैं। ये हमने देखा था, याद आ रहा है? कुछ पल्ले पड़ रहा है? जल्दी बताओ, कुछ चमक रहा है बाल को या कुछ नहीं चमक रहा? जल्दी बोलो, चमक रहा है? ओके, बच्चे तो बोल रहे हैं हाँ, चमक रहा है। चलो अच्छा, चमका क्यों उड़ा? अच्छा, इसका इस पूरे चैप्टर का मार्क्स वेटेज है एट मार्क्स का। तो ड्राइंग द ग्राफ ये आपको हर हाल में एग्जाम में आएगा ही आएगा। आपको ग्राफ ड्रॉ करने ये क्वेश्चन हर हाल में आएगा, लिख के ले लो, गारंटी। और equations of line parallel to x axis and y axis वो तो हमने देखे थे, याद है? अभिषेक आलिया, कुछ याद आ रहा है? चलिए अब जल्दी से <laughs> याद आ गया, सही है। बहुत सारे बच्चे, हम्म, अब चलो रिवाइज करते हैं। तो a x plus b y plus c equals to zero, ये हमने ऑलरेडी दे रख, देख रखा है। तो बेटा हमेशा याद रखना, कोई भी Linear Equation है तो उसका वेरिएबल का पावर तो वन रहेगा, हम्म, उस वेरिएबल के साथ कुछ कांस्टेंट जुड़ा जुड़ा रहेगा जिसको हम कोएफिशिएंट बोलते हैं। तो वो कोएफिशिएंट ए बी और सी इसका कांस्टेंट, ये सारे रियल नंबर होने चाहिए, याद रखिएगा बस, ठीक है। तो कोई भी linear equation in two variable लिख दिया हमने, स्टैंडर्ड फॉर्मेट। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप इसको देख सकते हो, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, एक सवाल कर लेते हैं, जल्दी से जल्दी से कर लेते हैं। सवाल कहता है कि एक्सप्रेस कीजिए इसमें से कि क्या ए बी और सी होगा। तो देखो इक्वेशन तो लिखी हुई है, इस इक्वेशन को बस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखो। मतलब सबसे पहले मैं लिखना चाहूंगा माइनस टू एक्स, फिर मैं क्या लिखना चाहूंगा, फिर मैं लिखना चाहूंगा प्लस थ्री वाई, और फिर इस सिक्स को मैं इधर ले आऊंगा तो मैं लिखूंगा माइनस सिक्स, सॉरी फिर मैं इधर लिखूंगा minus six equals to zero, क्योंकि उधर प्लस सिक्स है, इधर आके माइनस सिक्स हो जाएगा। अब अगर इसको मैं कंपेयर करूं a x plus b y plus c बराबर जीरो से बेटा, तो ए की वैल्यू दिख रही है साफ साफ माइनस टू, बी की वैल्यू दिख रही है साफ साफ थ्री, और सी की वैल्यू दिख रही है साफ साफ माइनस सिक्स। सत्यवचन आ गया ए बी सी। यही सेम काम आपको इसमें भी करना है। यहाँ पे क्या करोगे, फिर से x बाई फाइव लिखा हुआ है तो one by five into x लिख सकते हैं क्या, x बाई फाइव को one by five into x लिख सकते हैं। वैसे ही y बाई सिक्स है तो इसको लिख सकते हैं क्या, minus one by six into y, और वैसे ही उधर वन लिखा हुआ है उसको इधर ले आओ तो माइनस वन बराबर जीरो। जैसे ही आपने ये सारी चीजें लिख दी, अब कंपेयर करो इसको ए से, तो ए की वैल्यू दिख रही होगी वन बाई फाइव, बी की value minus one by six, C की वैल्यू माइनस वन। तो लिख दो ए कहाँ गया, ये तो ये तो अच्छा इन लोगों ने ऐसा ऐसा कर दिया, कोई बात नहीं, आप ऐसा भी कर सकते हो। देखो यहाँ पे क्या किया गया है, ये तो हो गया ए की वैल्यू वन बाई फाइव, ए की value one by five, B की value one by six minus one by six. हमेशा याद रखना always along with a sign, sign के साथ लोगे।
और c की वैल्यू बेटा माइनस वन। ठीक है, बन गया। अब इन लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, बड़ा सिंपल काम कि एलसीएम ले लिया है, छह को इधर पांच को इधर, सिक्स फाइव थर्टी एलसीएम। तो थर्टी एलसीएम लेके six x minus five y, इस थर्टी को इधर भेजा, फिर ये थर्टी इधर ले आए, तो यहां से ए की वैल्यू इनकी निकल आई, ए की वैल्यू सिक्स, बी की वैल्यू माइनस फाइव और सी की वैल्यू माइनस थर्टी। आपका कई सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, बोलेंगे सर इसमें सही कौन सा है, एग्जाम में कौन सा लिखेंगे, मार्क्स तो नहीं कटेगा दोनों में से कोई एक लिखा तो। ऐसा कुछ नहीं होगा, आप दोनों लिख सकते हो, दोनों पे पूरे मार्क्स मिलेंगे और कहीं मार्क्स नहीं कटेगा, दोनों सही है। ठीक है, क्लियर? बड़े आगे यार बता तो बताते जाओ, चमका कि उड़ा, चमक रहा है सबको, जल्दी बताओ, पक्का चमक रहा है? चलिए सोल्यूशन मैंने बताया आपको, सोल्यूशन का सिंपल मतलब है जितने पॉइंट्स उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो सिंपल सी बात बताओ, कोई भी इक्वेशन लो, two x plus three y equals to six, ठीक है, इसका ग्राफ बना लो। तो बेटा इसके ग्राफ बनाओगे तो ऐसे कितने पॉइंट्स होंगे जो इस लाइन पे लाई कर रहे हैं? पूछने वाला सवाल ही नहीं है सर, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, बहुत सारे पॉइंट लाई कर रहे हैं इस लाइन पे। तो बेटा इसके कितने सोल्यूशंस होंगे, क्योंकि जो जो पॉइंट लाई करता है वो सब सोल्यूशन होता है, तो इसके इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशंस होंगे, खूब सारे सोल्यूशन होंगे, जितने पॉइंट्स उतने सोल्यूशन। और एक लाइन पे कितने पॉइंट लाई करते हैं, इनफाइनाइट, तो इसके इनफाइनाइट सोल्यूशंस होंगे, इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन। हमेशा याद रखिएगा, linear equation in two variable कोई भी हो उसके हमेशा ही infinite linear equation in two variables के हमेशा ही इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस होते हैं। क्लियर है? पक्की बात? हाँ या ना? जल्दी जल्दी चैट बॉक्स में वो जोश दिखता रहना चाहिए कि हाँ सर समझ आ रहा है, क्योंकि ऐसे भी तुम रिवाइज कर रहे हो। हाँ, कोई नया बच्चा होगा तो वो पढ़ रहा होगा। Find the solution of the form x equals to and y equals to 0 and x equals to 0 and y equals to b for the following linear equation. This is there any common solution? अच्छा देखते हैं बेटा, एक बात याद करो, ये अभिषेक और आलिया वाला जो हमने केस देखा था, तुम्हें याद है कैसे बना था ये केस? मैंने आपको बताया था, याद करो कि बेटा ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, कोई भी लाइन जो हमेशा अभिषेक, अभिषेक एक्स के साथ पैरेलल चल रहा है, हमेशा याद रखना वो अभिषेक के साथ नहीं रहेगा, आगे चल के अलग हो जाएगा। सिर्फ साथ साथ चल रहा है, आगे जाके कहीं मिलेंगे नहीं। तो याद करो मैंने बताया था कि ये पैरेलल तो एक्स के दिख रहा है, लेकिन इसका इक्वेशन होगा y बराबर कांस्टेंट। याद करो बताया था, हाँ, जिस भी पॉइंट से पास कर रहा है, जैसे मान लो अगर टू से पास कर रहा है जीरो कॉमा टू से, तो इस लाइन का इक्वेशन हो जाएगा y इक्वल्स टू टू। याद आ रहा है, ऐसा कुछ बताया था। उसी तरीके से मैंने बताया था कोई भी ऐसा लाइन बेटा जो y एक्सिस के पैरेलल हो जाए, तो पैरेलल तो ये चल रहा है y एक्सिस के, लेकिन इसका equation x equals to constant बनता है। मानो ये फाइव कॉमा जीरो से पास कर रहा है तो इसका इक्वेशन बनेगा x इक्वल्स टू फाइव। सारे बच्चे समझ पा रहे हैं, हाँ या ना? जल्दी चैट बॉक्स में दिखना चाहिए, सारे समझ पा रहे हैं। तो इस तरीके से लाइंस बनती हैं। अब यहां पे आ जाओ, यहां पे सवाल है एक, सवाल कहता है x इक्वल्स टू ए, मुझे नहीं पता, मैं सबसे पहले ग्राफ बनाना चाहूंगा, बना दिया, ठीक है, मैं सबसे पहले ग्राफ बनाना चाहूंगा, बना दिया। ये है y एक्सिस, ये है x एक्सिस। सत्यवचन, बिल्कुल सत्यवचन। अब ध्यान से बेटा, x इक्वल्स टू ए, कोई एक लाइन होगा जो a से पास कर रहा होगा, a कॉमा जीरो। अब y इक्वल्स टू जीरो, याद आ रहा है y इक्वल्स टू जीरो क्या था? याद करो, मैंने बताया था x एक्सिस का दूसरा नाम क्या होता है, y इक्वल्स टू जीरो। मतलब ये बोल रहा है कि एक ये वाला लाइन लीजिए, एक ये वाला लाइन लीजिए, x इक्वल्स टू जीरो मतलब ये y एक्सिस, बताया था मैंने, ये सब सब बता रखा हूं मैं, ठीक है। X equals to zero y axis को कहते हैं, और y इक्वल्स टू बी, तो y इक्वल्स टू बी यहां से ले लीजिए, y बराबर b, ये जीरो कॉमा बी से पास कर रहा होगा, तो ये तो बन गया डब्बा। अब सवाल कह रहा है find the solution for the following equation. तो अब इसके लाइन बनाने हैं आपको, ये जो इक्वेशन दिया हुआ ना, इसकी लाइन बनानी है और आपको इंटरसेक्शन पॉइंट पता करना है, इंटरसेक्शन पॉइंट। तो वो कैसे पता करोगे? अच्छा यहाँ पे नहीं दिख रहा है, मैं दिखा देता हूं। देखो इक्वेशन क्या है, two x five y ten, two x three y six. देखो two x five y ten और दूसरा two x three y six. सत्यवचन, चलिए देखते हैं। अब ध्यान से बेटा, इक्वेशन ले लो, x y और ग्राफ बना दो। ग्राफ बनाओगे तो if I am not wrong five और टू, ये ऐसा बनेगा ग्राफ पहले वाले का, ये पास करेगा जीरो कॉमा टू से बेटा, और ये पास करेगा फाइव कॉमा जीरो। अब तुम सोच जरूर रहे होगे सर आप ये इतना जल्दी कैसे कर रहे हो, तो मैं दिमाग में कुछ कुछ कर रहा हूं, उससे हो जा रहा है। आपने क्या करना है, पॉइंट्स बनाने हैं, पॉइंट्स लेने हैं, वही काम करना है, बस दैट्स इट, ठीक है। यहां पे अगर आप सॉल्व करोगे तो x की वैल्यू थ्री बन रही है और y की वैल्यू टू बन रही है। तो ये जो दूसरा वाला है ये कुछ ऐसा बन रहा है बेटा, ये दूसरा वाला लाइन का ग्राफ है, ठीक है। तो दोनों कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं भाई, कहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं? साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, कर रहे हैं। तो ये वाला पॉइंट कॉमन सोल्यूशन हो गया क्या? बिल्कुल हो गया। तो ये हो गया x equals to zero and y equals to two. देखो जीरो कॉमा टू यही है ना सोल्यूशन, और इसे ही आप कहोगे सोल्यूशन।
अब ध्यान से देखो, x equals to zero, y equals to two आया सोल्यूशन, लेकिन सवाल में तो कह रहा था कि x equals to a और y equals to b है सोल्यूशन। मतलब साफ बात है, साफ बात है कि यहां से x equals to a जो कि हमारा जीरो है, तो a की वैल्यू जीरो बन जाएगी, और y equals to b जो हमारा टू आया है तो b की वैल्यू टू बन जाएगी। सारे समझे हाँ या ना? जल्दी बताओ, सारे समझे? मतलब ये वाला लाइन इधर चला आएगा। तो is there any common solution? बड़ा सिंपल सा आंसर हो जाएगा, x equals to zero, y equals to two is a common solution for the given equation. बिल्कुल है। कितनों को चमका, कितनों को चमका जल्दी बताओ चैट बॉक्स में, चमका नहीं चमका? अच्छा, कुछ बच्चे बोल रहे हैं नो नहीं चमका, ठीक है कोई बात नहीं। देखो ध्यान से बेटा, मैं क्या बोल रहा हूं कि आपके पास एक पहला इक्वेशन ये है, दूसरा इक्वेशन ये है, हम्म, आपने इन दोनों का लाइन बनाया, बनाया, दोनों एक कॉमन पॉइंट पे इंटरसेक्ट किए, हाँ, तो मैं इसे ही कॉमन सोल्यूशन बोलूंगा, बोलूंगा, तो मैंने इसे कॉमन सोल्यूशन बोल दिया। आपसे पूछा गया है यही कॉमन सोल्यूशन बताइए, तो क्या x equals to zero and y equals to two common solution बना? हाँ बना sir, x equals to zero and y equals to two बिल्कुल बना, ये कॉमन सोल्यूशन होगा। ठीक है, y equals to zero and x equals to three, नहीं, y equals to zero x equals to three तो ये कॉमन नहीं, तो यहां से कॉमन बना जीरो कॉमा टू। देखिए clearly x equals to zero and y equals to two is a common solution. तो जैसे ही कॉमन सोल्यूशन हो गया, बस इतना ही पूछा गया था। आप कुछ बच्चे सोचेंगे सर फिर इसका क्या काम था? बेटा इसका कोई काम नहीं था, सिर्फ ऐसे ही बताया है, इसका कोई काम नहीं था, ये डंडों का कोई काम नहीं है, या तो ये मान लो कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है, समझ रहे हो? क्लियर है यहां तक? अब चमका, जल्दी से बताओ चैट बॉक्स में, अब चमका पक्का? जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी लिखो। चलिए अगर सबका चमका तो अच्छी बात। अब यहां आते हैं, find the value of lambda. इसको लेमडा कहते हैं, लेमडा, लमडा, लेमडा, लमडा, जो भी कह दो, लंगड़ा उंगड़ा मत बोलने लगना, लेमडा है, lambda. X equals to minus lambda दिया हुआ है और y equals to five by two दिया हुआ है, और कहता है कि ये एक सोल्यूशन है इस इक्वेशन का। सोल्यूशन है मतलब क्या, ये यहां पे डालूंगा वैल्यू, इन वैल्यूज को तो सेटिस्फाई करेगा, बस वही करना है। तो देखो लिखा हुआ है x plus four y minus seven बराबर जीरो। x के जगह पे क्या डालना है आपको, minus lambda plus four y के जगह पे क्या डालना है आपको, फाइव बाई टू और माइनस सेवन बराबर जीरो। सही है, दो से चार काटो दो बार में, टू फाइव ज़ा टेन, टेन माइनस सेवन और ये है माइनस लेमडा।
सही है, इस माइनस लेमडा को इधर भेज दो, प्लस लेमडा हो जाएगा और equals to ten minus seven three हो जाएगा। जल्दी बताओ सबको समझ में आया? ये तो बड़ा आसान है, चमका होगा, ये तो सबको चमका होगा, चमक गया पक्का। चलिए अगर चमक गया तो बढ़े आगे, लेमडा की वैल्यू थ्री, सिंपल तरीका। अगला सवाल, ओ तेरी ये तो मुन्नी है। तो चलो अब मैं दो मिनट बता देता हूं इसके बारे में। तो अभी मैं आपको एकदम स्टार्टिंग में बता रहा था, आपको याद होगा कि वेदांतु आपको क्या दे रहा है, वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस। तो आप थोड़ा सा डिटेल में सुन लो कि वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस क्या है। तो देखो बेटा, ये जो वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस है बहुत ही सिंपल सी बात कहता है। वो ये कहता है कि यार पढ़ाई तो तुम कर रहे हो और मुझे पूरा भरोसा है, मुझे क्या हर एक इंसान को भरोसा होगा सिवाय तुम्हारे रिलेटिव्स के। रिलेटिव्स को कभी भरोसा नहीं होता, वो तो हमेशा अच्छा बेटा पढ़ रहे हो, वो ये नहीं पूछेंगे कितने नंबर आएंगे, 85 आएंगे 90, वो पूछेंगे पास कर जाओगे। अभी ये क्या नालायकियत है, इतना पढ़ाई कर रहे हैं पास तो कर ही जाएंगे। और मतलब ऐसे ऐसे सवाल, जैसे मान लो मेरे घर वाले, मतलब मेरे घर वाले नहीं, मेरे रिलेटिव्स मुझसे क्या करते थे, पूछते थे, मान लो मेरे मतलब जैसे पिछले एग्जाम में 80% आए, 70% आए, 70% आया ना फिर भी, तो अब 70% आया तो मेरा अगला टारगेट क्या होगा, 90% लाना, एट्टी, 80% लाना। फिर भी मेरे जो रिलेटिव्स थे वो क्या पूछते थे, बेटा इस बार पास कर जाओगे? पास क्यों नहीं करूंगा, 70% ऑलरेडी मार्क्स आ रहे हैं, अब 75-80 लाना है, पास तो कर ही जाऊंगा। बट they like अच्छा पास कर जाओगे तो अच्छी बात है। इतना डिमोटिवेटिंग लगता था, लगता था कौन है ये लोग, कहां से आते हैं, जबरदस्ती परेशान करते हैं। तो दे वर लाइक हाँ पास कर जाओगे, चलो ठीक है। तो रिलेटिव्स को भरोसा नहीं होता, बट बाकी लोग को तो ठीक है, भरोसा रहता है कि हाँ आप थोड़ा और मेहनत कर रहे हो तो अच्छा करोगे, और तुम भी मेहनत करते हो। अभी जब मेहनत होती है ना तो इसमें टेंशन बहुत होता है, हमेशा प्रेशर रहता है बच्चों के ऊपर काफ़ी सारा, अच्छा करना, और खासकर ये जो रिलेटिव लोग हैं ये प्रेशर को डबल कर देते हैं, कितने नंबर लाओगे, कैसा करोगे। और फिर कई बार माता पिता की भी गलती रहती है, माता पिता भी देखा है मौसी की बेटी को देखा कितना अच्छा कर रही है, देख तेरी बहन है सीख उससे कुछ, देखा चाचा के, चाचा के बेटे को देखा कितना अच्छा कर रहा है, वो टिंकू इतना अच्छा करता है, दिन भर खेलता रहता है फिर भी अच्छी पढ़ाई करता है, तेरे से कुछ नहीं होता। अब माता पिता कंपेयर कर देते हैं, बेचारा बच्चा पूरा टेंशन में। तो हमने बोला कि यार हम अब तुम्हारे माता पिता तो नहीं बदल सकते हैं, वो मुमकिन नहीं है, देश में अलाउड नहीं है। एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं, वो ये कि भाई तुम पढ़ाई कर रहे हो तो हम आधा आधा लोड बांट लेंगे। लोड मतलब कि यार तुम इतना टेंशन में हो ना तो आधा टेंशन हम बांट लेते हैं। हम कह रहे हैं कि यार तुम हमारे पास अगर आते हो तो एक साल पढ़ते हो तुम हमसे या दो साल, कोई भी ईयर लॉन्ग कोर्स लेते हो तो हम एक साल तुम्हें पढ़ाएंगे और इस एक साल की टीचिंग में हम ये इंश्योर करेंगे कि आपका रिजल्ट जो है वो पिछले रिजल्ट से अच्छा आए। मतलब से फॉर एग्जांपल अगर मैं बच्चा हूं, मेरे 70% आए, तो अगर मैं वेदांतु में एनरोल करता हूं तो वेदांतु के टीचर्स इस बात की गारंटी लेंगे कि आपका रिजल्ट इस बार 70 से ज्यादा आएगा। It may be 80%, 85%, 90%, कुछ भी। और अगर ये गारंटी, जो रिटर्न गारंटी हम आपको देंगे, अगर इस गारंटी में हम फेल हो गए, मान लो हम नहीं ला पाए, आप मतलब कोई बच्चा एनरोल किया एक साल के कोर्स में, उसका 70% का और 65 हो गया, तो, तो वेदांतु कहता है, या 70 का 70 भी रहेगा, वेदांतु कहता है कोई बात नहीं, फिर आप 100% रिफंड ले जाइए, पूरा 100% पैसा आप वापस ले जाइए। तो इससे कम से कम तुम्हारे दिमाग में ये क्लियर तो रहेगा कि यार कोचिंग तो ऐसी है जो पूरी कोशिश कर रही है हमें अच्छा करने की, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर हम काम चोरी करेंगे तो हमारे सारे पैसे चले जाएंगे, तो हम तो कोशिश कर रहे हैं। अब बस आप अपने साइड से कोशिश करो, जो कि आप जरूर कर रहे हो। तो ये एक पहल है आपके टेंशन को कम करने का और आपको एक तरह का इंश्योरेंस देने का। भाई इंश्योरेंस में क्या होता है, इंसान टपक जाए तो उसके पैसे मिलते हैं। यहां पे आपका रिजल्ट का इंश्योरेंस हो रहा है, रिजल्ट अगर टपक जाएगा तो आपका पैसा वापस आ जाएगा, और अगर नहीं टपका, भाई उम्मीद कोई नहीं करता है और किसी को करना भी नहीं चाहिए कोई टपक जाए, इंसान चाहे रिजल्ट। तो अगर रिजल्ट आपका अच्छा रहता है, जो कि हम भी उम्मीद करते हैं आप भी, तो बढ़िया, फिर कोई टेंशन ही नहीं। समझ पा रहे हो? और इन सब चीजों के लिए इंश्योरेंस के कोई एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने होंगे। आप जो नॉर्मल पढ़ाई कर रहे हो, जो नॉर्मल कोर्स की फीस है, उसी में ये एड ऑन है। तो ये आपको बनाता है, मतलब बताता है कि आपको ये कोर्सेज में जाना आपके लिए एटलीस्ट टेंशन फ्री है, मच मोर बेटर ऑप्शन है कंपेयर टू अदर्स। बाकी कोचिंग इंस्टीट्यूट में कहीं पैसे वापस तो नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं, चाहे जो हो जाए, वो तो आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, कोई टीचर कहीं पैसा वापस किया है? कोई नहीं। तो this is Vedantu improvement promise. अब इस वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस में आपको कैसे एनरोल करना है, चलिए वो बताते हैं। तो बड़ा सिंपल सा तरीका है बेटा, एक देख लो, मैं आपको दिखा देता हूं, एक सेकंड रुको, खुल जा शिमसिम, सॉरी मैंने खोला ही नहीं था, एक सेकंड रुक जा बेटा, एक सेकंड, बस एक मिनट में मैं आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूं कि आपने कहां से इस कोर्स में एंटर करना है। बहुत ही सिंपल सा तरीका है।
So,
तो बेटा आपने करना ये है कि ये आपको दिख रहा होगा, देखो मैं बड़ा सा ये ओपन कर दिया, अब देखो इसमें दिखाता हूं। तो ये तो भैया हाँ, ये तो भैया आपका ये Session है, ये सॉरी ये है वेदांतु मैथ का चैनल। इस वेदांतु मैथ के चैनल पे जाइए, यहाँ पे शो मोर का ऑप्शन कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स मतलब ओपन कीजिए। जैसे ही ओपन करोगे यहाँ पे दिखेगा subscribe to Vedantu pro now, दिख रहा है आपने ये subscribe to Vedantu pro now इस लिंक पे क्लिक करना है और आप जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करते हो एक नया पेज ओपन हो जाएगा जहां से डाई बाय डिफॉल्ट आपका क्लास सेलेक्टेड होगा। ठीक है, नाइन्थ के हो आप तो नाइन्थ सेलेक्टेड होगा, टेंथ के हो तो टेंथ सेलेक्टेड होगा। अब आप नीचे आओ तो आपको यहाँ पे दिख रहा है लाइट सब्सक्रिप्शन, दिख रहा है। ये लाइट सब्सक्रिप्शन सबसे बेसिक सब्सक्रिप्शन होता है, इसमें सारी बेसिक चीजें आपको जो जरूरत है अच्छे पढ़ने के लिए वो सब होता है। मतलब लाइव क्लासेस हाँ मिलती है, क्लासेस खत्म होने के बाद इनकी रिकॉर्डिंग हाँ मिलती है, टेस्ट हाँ, एनालिसिस उसका हाँ, असाइनमेंट बिल्कुल, नोट्स बिल्कुल, इन असाइनमेंट और नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो हाँ बिल्कुल, डाउट बताया जाएगा हाँ बिल्कुल बताया जाएगा। तो ये सारा कुछ यस, तो ये सारे फैसिलिटीज आपको लाइट में मिलते हैं। अब इसका प्राइस बच्चा देख के थोड़ा डर जाता है, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड सर एक साथ इतना सारा पैसा कहाँ से लाएंगे? वेदांतु बोलता है कोई बात नहीं बेटा, क्यों टेंशन लेते हो, कौन मांग रहा है तुमसे सत्ताईस हजार रुपये, कोई नहीं मांगेगा, तुम सिर्फ क्लिक करो यहाँ पे बाई कंप्लीट कोर्स। जैसे ही क्लिक किया, जैसे ही क्लिक किया यहाँ पे दिख गया आपको साफ साफ कि ये सत्ताईस हजार है, बट एक बाजू में दूसरा ऑप्शन दिखेगा ईएमआई, इजी मंथली इंस्टॉलमेंट। इस इंस्टॉलमेंट की मदद से आप इसी कोर्स को इंस्टॉलमेंट के थ्रू ले सकते हो जिसमें इंटरेस्ट नहीं लगेगा, इंटरेस्ट फ्री लोन है। समझ रहे हो? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपने ईएमआई चूज किया, अब कोई भी क्रेडिट कार्ड जो भी आपके पास, आपके पिताजी के पास जो भी कार्ड है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, यहाँ क्रेडिट कार्ड है, नीचे डेबिट कार्ड है, जो भी है आप उसको सेलेक्ट कर लें। जैसे मान लीजिए मैंने आईसीआईसीआई सेलेक्ट किया, अब ये ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आप एक साल में हर महीने कुछ कुछ पैसे करके दे सकते हैं। जैसे हर महीने बाईस सौ पचास रुपए देने होंगे आपको, तो सिर्फ ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज देना होगा और मजे से पूरे एक साल पढ़ो। इसमें ये, ये भी है कि आपको किताबें भी भेजी जाएंगी आपके घर पे, प्रिंटेड फॉर्मेट में बुक्स भी भेजा जाएगा, आपको पढ़ाया भी जाएगा और आपकी गारंटी भी ली जाएगी कि आपका रिजल्ट अच्छा करेंगे। तो ये सारे फैसिलिटी, सारे फायदे आपके पास हैं। ठीक है, तो ये बढ़िया आसान सा तरीका है। हाँ, कोई ऐसा बच्चा है जिस बच्चे के पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, मतलब उनके माता पिता के पास है, या फिर वो बच्चा पहली बार वेदांतु आ रहा है, या उसने आज से पहले कभी पैसे देके पढ़ा नहीं है वेदांतु में, तो उस बच्चे को try for one month option पे जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि यार एक महीने का पहले तुम ट्रायल ले लो, एक बार देख लो, समझ लो कि हाँ यार सब बढ़िया है कि नहीं है। अगर डाउट हो रहा है तो कोई बात नहीं, रोल बैक कर लेना, दो हजार रुपये ही जाएंगे, उतना सारा पैसा नहीं जाएगा ना। तो आप एक महीने का ले लीजिए, एक महीने का सब्सक्रिप्शन लेने के बाद किसी भी थ्रू पेमेंट थ्रू चैनल के थ्रू पे कर लीजिए और पढ़ के देखिए, अगर सब बढ़िया चलता है तो फिर पूरे साल का ले लेना, नहीं बढ़िया चलता है तो कोई बात नहीं।
समझ रहे हो? समझ रहे हो? और हालांकि बच्चों का एक्सपीरियंस बहुत ही औसम रहता है। यहाँ पे कितने सारे ऐसे हैं जो वीप्रो वाले हैं, जल्दी से बता दो कितने ऐसे हैं जो वीप्रो वाले हैं, जल्दी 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 देखना, बहुत सारे यहाँ पे वीप्रो वाले हैं, देखो दिख रहा है मी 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 मी। अब इन्हीं बच्चों से ईमानदारी से पूछ लेना कि इनका एक्सपीरियंस कैसा है वीप्रो में। They will tell you, they will tell you कि, कि मजा आ रहा है नहीं आ रहा है, वीप्रो लेके खुश है नहीं है। You can understand and you can feel the real feedback. Real feedback आपको यही चैट बॉक्स में मिल जाएगा। देखो बहुत सारे लोग लिख रहे हैं yes sir very happy, super happy, I am a pro, pro plus student. अच्छा that's great. अच्छा बच्चा बता रहा है प्रो प्लस, तो देखो यार ये जो लाइट सब्सक्रिप्शन है इसके बाजू में क्लासिक और प्लस है। क्लासिक में क्या होता है कि आपको 24/7 डाउट सपोर्ट की फैसिलिटी मिलती है। मतलब लाइट वाले में तो ये है कि भैया डाउट सॉल्विंग ड्यूरिंग क्लास हो जाएगा, हम्म, तो ड्यूरिंग क्लास मतलब जब क्लास चल रही है उस वक्त आपको पूरा डाउट बताया जाएगा। यहां पे क्लास चलने का कोई टेंशन नहीं है, आपको जब भी डाउट आए आप तभी भी डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्लासिक में जाओगे तो क्लासिक में आपको 24/7 डाउट सपोर्ट मिलता है, और प्लस में आपको एक और extra feature, that is you get a personal teacher. आपको पर्सनल टीचर ही दे दिए जाते हैं कि भैया आराम से पर्स, आपका एक अपना टीचर हो गया, आपको जो डाउट आता है आप उनको फोन करो, क्लियर कर लो। समझ गए? क्लियर है? तो this is how you can get into the session, ठीक है। आपको जो समझ में आया, प्लस क्लासिक प्रो तीनों में ही आपको वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस भी मिलेगा और एक साल वाले कोर्सेज में किताबें भी मिलेंगी, ठीक है। और अगर एक साल वाले के पहले आप ट्राई करना चाहो तो try for one month, try for one month, आप इन ऑप्शंस पे जा सकते हो। क्लियर है? क्लियर है? चलिए अगर यहां तक क्लियर है तो बढ़ते हैं आगे फिर, और क्या चाहिए। तो इसको, इसको टाटा बाय बाय बोलते हैं। चलो भैया अब अगला सवाल, मतलब अब हम लोग देखते हैं आगे हमारे लिए क्या बचा है इसमें session में। तो here we go. हम्म, तो वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस के बारे में तो हम जान लिए। तो भैया आपको, और ये सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, फिर भी जान लो एक बार थोड़ा सा कि आपको क्लासेस में हर एक क्लास, पहला तो अनलिमिटेड लाइव क्लासेस मिलेंगे और हर एक क्लासेस में आपको क्विजेस मिलेंगे, जिससे कि आप बोर नहीं होगे बिल्कुल भी, खूब मज़ेदार तरीके से पढ़ोगे। फिर आप कंपीट कर सकोगे हर एक टाइप के लड़के लड़की से, मतलब हर एक टाइप के स्टूडेंट से अक्रॉस the globe. उसके बाद आपको रिप्ले भी जो मिलेगा वो इंटरैक्टिव होता है, तो जब आप लाइव session खत्म कर लोगे तो उसके बाद जो रिप्ले, जो रिकॉर्डिंग होगी उसमें भी आप क्विजेस खेल सकते हो, लीडर बोर्ड आपको दिखेगा उसमें भी, ठीक है। और उसके बाद आप अपने हैंड रिटन नोट्स, टीचर के जो हैंड रिटन नोट्स होते हैं उनको डाउनलोड कर सकते हो, बाद में पढ़ सकते हो, क्लास में डाउट पूछ सकते हो, क्वालिटी टेस्ट और असाइनमेंट मिलेगा, वो सब चीज़ें हैं। और डाउट के लिए आपको बता दूं बहुत सारे लोग रहते हैं, डाउट की पूरी एक पैनल रहती है, तो पूरा पैनल आपको डाउट सपोर्ट देगा, ठीक है।
अगला अनलिमिटेड माइक्रो कोर्सेज, जितने मन चाहे उतने माइक्रो कोर्सेज ले लो, तो अपने लेवल से अपने स्पीड से तुम पढ़ सकते हो। माइक्रो कोर्सेज का मतलब है कि छोटे-छोटे एक-एक चैप्टर के कोर्स होते हैं। मान लो अभी चैप्टर 1 चल रहा है, लेकिन तुमको चैप्टर 5 पढ़ना है, कोई बात नहीं, पढ़ो ना बेटा, माइक्रो कोर्स ले लो, और ये भी फ्री है। एक बार जो बच्चा प्रो में आ जाता है उसके लिए सब फ्री होता है, ठीक है। तो this is how you get into the session. और मुन्ना बता रहा है कि ज़्यादा लंबे टाइम का कोर्स लोगे तो सस्ता पड़ेगा, एक साल वाला कोर्स सस्ता होता है कंपेयर टू मंथली वाले कोर्स से, ठीक है। लिंक मैंने आपको बता दिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ग्राफ ऑफ अ लाइन। तो ग्राफ ऑफ अ लाइन क्या है भैया? हमने अभी अभी देखा कि ग्राफ बनाते कैसे हैं। ग्राफ बनाने का बहुत ही सिंपल तरीका हमने देखा कि भैया एक्स एक्सिस, एक्स कोऑर्डिनेट लो, वाई कोऑर्डिनेट लो, एक्स के डिफरेंट वैल्यूज पे वाई की डिफरेंट वैल्यूज आएगी, यहाँ से आप कोऑर्डिनेट्स बना लोगे एक्स कॉमा वाई लिख के, वो सारे एक्स कॉमा वाई को प्लॉट करते जाओ, बन जाएगा। हम्म, यही देखा हमने। चलो एक ट्राई मारते हैं। सवाल कह रहा है plot the points three comma five and minus one comma three on a graph paper and verify that the straight line passing through the points also passes through the point one comma four. अच्छा ऐसा, अब एक पॉइंट प्लॉट करो पहले, तो थ्री कॉमा फाइव और माइनस वन कॉमा थ्री, मतलब साफ साफ दिख रहा है थ्री कॉमा फाइव कुछ यहाँ पे और माइनस वन कॉमा थ्री कुछ यहाँ पे, ठीक है। अब सवाल क्या कह रहा है, ये तो लाइन ये दोनों से पास कराए तो लाइन बन गया। अब सवाल कहता है वेरीफाई कीजिए वन कॉमा फोर से पास कर रहा है ये लाइन, कैसे वेरीफाई करोगे? अरे ये ग्राफ पेपर पे आपको बनाना पड़ेगा। तो आप जब इसको ग्राफ पेपर पे बनाओगे तो आपको दिखेगा कि वन कॉमा फोर यहाँ पे कहीं लाई कर रहा है। ये हो गया माइनस वन कॉमा थ्री, ये हो गया थ्री कॉमा फाइव, तो आपको दिखेगा कि यहाँ वन कॉमा फोर पे ये लाई कर रहा है। तो आपको बस ये ग्राफ पेपर के थ्रू ही बता सकते हो। तो जब आप बनाओगे देखो minus one comma three, one comma four and three comma five lie कर रहा है, ठीक है, समझ गए। चलिए अगला, Arushi was driving a car with uniform speed of 60 kilometre per hour. काफी तेज गाड़ी चलाती है। ड्रॉ डिस्टेंस कहाँ है आरुषि, इतना तेज गाड़ी क्यों चलाती है? आरुषि यहाँ पे भी है, Session में भी है, मुझे पता है। Draw distance time graph, from the graph, find the distance travelled by Arushi in two and half hours, one and half hour, sorry half hours. ठीक है, देखते हैं। तो यहाँ पे आरुषि गाड़ी चला रही है और 60 किलोमीटर पर आवर पे चला रही है। मतलब क्या? मतलब 60 किलोमीटर आवर, 60 किलोमीटर पर आवर का मतलब ये होता है बेटा कि आरुषि एक घंटे में, 1 आवर में 60 किलोमीटर ट्रैवल कर रही है। यही मतलब होता है ना 60 किलोमीटर पर आवर। वैसे ही अगर 2 घंटे की बात करेंगे तो 2 घंटे में वो 120 किलोमीटर पर ट्रैवल कर लेगी, 3 घंटे में 180 किलोमीटर। तो अगर इसका ग्राफ बनाना हो तो हमसे क्या बोला है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ बनाइए। क्या बोला है, डिस्टेंस टाइम। तो पहले ले लेते हैं डिस्टेंस, पहले ले लेते हैं डिस्टेंस, क्योंकि डिस्टेंस टाइम बोला है तो यहाँ डिस्टेंस ले लिया, यहाँ टाइम ले लिया।
टाइम वन आवर, तो मतलब वाई एक्सिस पे वन और एक्स पे सिक्सटी, एक्स पे सिक्सटी, तो सिक्सटी कहीं यहां मान लेते हैं, कहीं या ज़्यादा दूर नहीं मानते हैं, ऐसा करते हैं कि यहाँ से यहीं से बनाते हैं सिक्सटी, यहाँ पे सिक्सटी, तुम अपने हिसाब से बना लेना जैसा तुमको मन करे। फिर टू पे क्या बताया, टू पे बताया ट्वेंटी, दो यहाँ पे होगा, दो पे ट्वेंटी, दो पे सॉरी वन ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं वन ट्वेंटी, तो टू पे वन ट्वेंटी। अब देखो ये दो पॉइंट्स मिल गए, ये दो पॉइंट्स काफ़ी हैं, इन दोनों को मैच कर दीजिए। जैसे ही मैच करोगे जीरो आवर्स पे तो जीरो ही जीरो ही होगा, जब तुम चले ही नहीं हो तो डिस्टेंस काय का ट्रैवल करोगे। तो ये इस टाइप का ग्राफ बन जाएगा। और इस ग्राफ में जैसे देखो ये है आपका सिक्सटी किलोमीटर वन आवर पे, ये है आपका टू आवर पे, तो अब यहां पे ये आएगा थ्री आवर, तो थ्री आवर पे जाहिर सी बात है ये कितना ट्रैवल कर चुका होगा, कर चुकी होगी वन एटी किलोमीटर्स। हम्म, आपसे पूछा है टू एंड हाफ आवर्स, तो भैया ये दो के, ये वन ट्वेंटी दो घंटे में और तीन घंटे में one eighty, two and half hour जरूर बीच में होगा, तो बीच में आप ग्राफ से देख लीजिएगा ये आ रहा होगा वन फिफ्टी किलोमीटर। हम्म, और हाफ एन आवर में कितना ट्रेवल करेगा, तो वो भी यहीं से पता कर लो, एक घंटे में साठ है तो आधे घंटे में थर्टी मिल जाएगा। ये सब ग्राफ से हो जाएगा। अब कई लोग इसको उल्टा भी बनाते, उल्टा मतलब डिस्टेंस को इधर रखते, टाइम को इधर रखते, बट वो भी सही है, कोई इशू नहीं है, आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। देखो इन्होंने इन्होंने भी डिस्टेंस इधर रखा है, टाइम इधर रखा है, बट आप चाहो तो इसका उल्टा भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्सटी, वन में सिक्सटी, टू में one twenty, two and half में वन फिफ्टी, देखो थ्री में वन एटी, देखो बताया था, ऐसे ही ऐसे ही बनेगा। क्लियर है सबको? चैट बॉक्स में यो यो चाहिए, जल्दी चैट बॉक्स में यो यो चाहिए अगर क्लियर है तो, जल्दी जल्दी जल्दी, सबको क्लियर है कैसे बन रहा है ग्राफ? हम्म सही। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर, बड़ा सिंपल सा है, टू एंड हाफ आवर में वन फिफ्टी किलोमीटर और हाफ एन आवर में थर्टी किलोमीटर। क्लियर? चलिए इक्वेशंस ऑफ लाइन ये तो बता ही चुके हैं आलिया एंड अभिषेक। तो ये है आलिया जो हमेशा अभिषेक सर के साथ चलती है, लेकिन फिर भी नाम किसी और का है। तो एक्स एक्सिस को बेटा, एक्स एक्सिस के पैरेलल चलने वाला लाइन, उसका नाम हमेशा y इक्वल्स टू कांस्टेंट होगा, और वो कांस्टेंट वो वैल्यू होगा जहां से वो लाइन पास कर रही है, हमेशा याद रखिएगा। वैसे ही एक्स एक्सिस का दूसरा नाम है y इक्वल्स टू जीरो, क्यों? क्योंकि बेटा इस एक्स एक्सिस पे हर एक पॉइंट, हर एक पॉइंट में आपको दिखेगा y coordinate 0। जैसे ये वन कॉमा ज़ीरो, ये टू कॉमा ज़ीरो, ये थ्री कॉमा ज़ीरो, तो देखो हमेशा y coordinate क्या हो रहा है, 0, तो इसीलिए y equals to 0, ठीक है। <coughs> सेम अगर कोई लाइन <coughs> y axis के पैरेलल होता है तो वो line x equals to constant लिखा जाता है। और ये c क्या होती है, कौन सी वैल्यू, ये c value होती है उस पॉइंट की वैल्यू जहां से ये पास कर रहा है। मानो ये c comma zero से पास कर रहा है, तो इसलिए x equals to c। और y axis का दूसरा नाम क्या, x equals to 0। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x coordinate, हर x coordinate 0 होता है। समझ गए? चलिए अगर समझ गए हो तो ये, ये तो बड़ा सिंपल सा था। एक सवाल करते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है give the geometric representation of the following equation on the number line on the Cartesian plane. बड़ा सिंपल सा है, इस three x minus five equals to zero, minus five को इधर भेजो तो three x equals to five, x equals to five by three. बड़ा सिंपल दिख रहा है कि x equals to five by three number line पे ये जीरो होता है, फाइव बाई थ्री वन के बाद यहाँ कहीं होगा। क्लियर है? नंबर लाइन पे तो हो ही गया। अगर मुझे कार्टेशियन प्लेन पे दिखाना है, मतलब एक्स वाई प्लेन पे, तो कार्टेशियन प्लेन पे बेटा ऐसा, ये होता है एक्स, ये होता है वाई, ये है 1, ये है 2 और ये है कहीं फाइव बाई थ्री। आप यहां से एक लाइन पास कर दो, x equals to five by three. मैंने बताया था x equals to constant होगा तो वो किसके पैरेलल होगा, y axis के। हो गया पैरेलल, सिंपल है, क्लियर। चलिए अगर सिंपल समझ में आ रहा है तो बस देखो फाइव बाई थ्री से पास कर गया, और अगर सिर्फ नंबर लाइन पे दिखाना है तो ये है तरीका। चलिए अब आ गया आपका होमवर्क, आज के लिए इतना ही था। जल्दी से होमवर्क नोट करो और जैसे ही ये वीडियो खत्म हो इसके कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट डालना ताकि तुम्हारा आंसर टॉप पे आए और तुम्हारा नाम अगले Session में आए, ठीक है। तो इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए। जिस भी बच्चे का कमेंट सबसे पहले होता है टॉप 3-4 स्टूडेंट्स को हम लोग अगले Session में उनका नाम लेंगे, भैया इन बच्चों ने सबसे पहले आंसर दिया, तो आप ज़रूर अपना आंसर डालिए। चलिए तो मेरे प्यारे बच्चों आज के Session के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा Session, और जो जो बच्चे पसंद आया तो जिन जिन बच्चों ने वीडियो नहीं लाइक किया है, hit that like button, subscribe कर दो चैनल को, और at the same time subscribe के बाजू में एक बेल आइकन होगा, उस पर क्लिक कर लेना ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन इस चैनल के मिले जब भी वीडियो लाइव हो रहा है, ठीक है। और जो जो बच्चा वेदांतु प्रो सब्सक्रिप्शन में जाना चाहता है, मैंने ऑलरेडी तरीका बता दिया है, नीचे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक कर लीजिए, आपको पूरा पूरा डिटेल मिल जाएगा, ठीक है। ईएमआई के ऑप्शंस भी है, वो भी मैंने बीच में बताया था कि आप इंस्टॉलमेंट के थ्रू भी कोर्सेज ले सकते हैं या फिर वन ईयर का कोर्स लोगे तो इसमें वेदांतु इंप्रूवमेंट प्रॉमिस मिलता है, गारंटी मिलती है कि आपका रिजल्ट सुधारा जाएगा वन ईयर वाले कोर्स में। और अगर वन ईयर नहीं ले पा रहे हो तो कोई बात नहीं, हर मंथ पैसे दे के भी आप पढ़ सकते हो, तो मंथली कोर्स भी ले सकते हो वन मंथ का, ठीक है। सिर्फ दो हजार रुपए का कोर्स आ रहा है, दो, दो हजार इक्कीस सौ रुपए, समझ गए। चलिए, तो आज के Session के लिए इतना ही था मेरे दोस्त, मुलाकात करते हैं अगले Session में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, take care and good night, bye bye bye.